हेलो दोस्तों, फिर से एक बार आपका स्वागत है और हम लोग पढ़ रहे थे मुगल वंश। तो आज हम लोग मुगल वंश में पढ़ेंगे खानवा का युद्ध और उसके बाद कौन-कौन से युद्ध होते हैं, ये सारी चीज़ें आज हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद शायद बाबर का एक पार्ट और आएगा, अगर इसी में हो जाएगा तो नहीं आएगा, लेकिन अगर इसमें नहीं पढ़ा पाते हैं तो एक और पार्ट आएगा बाबर का, फिर उसके बाद हम लोग हुमायूं पढ़ेंगे। तो चलिए हम लोग आज खानवा का युद्ध पढ़ते हैं। तो दोस्तों खानवा का युद्ध जो हुआ था वो मार्च 1528 ईस्वी में हुआ, सॉरी 27 ईस्वी में हुआ था। मार्च 1527 ईस्वी में खानवा का युद्ध हुआ था। और किनके किनके बीच हुआ था? बाबर और राणा सांगा, राजपूत राणा सांगा और बाबर के मध्य युद्ध हुआ था खानवा का। तो सबसे बड़ा सवाल ये है, सबसे बड़ा प्रश्न यह है कि खानवा का युद्ध क्यों हुआ, बाबर ने राणा सांगा से क्यों लड़ा या फिर राणा सांगा ने बाबर से युद्ध क्यों किया। देखिए थोड़ी सी पहले स्टोरी समझ लेते हैं, फिर इसके बाद हम लोग पढ़ते हैं। बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी को हराया और आपको पता है उसमें राणा सांगा ने भी बाबर का साथ दिया था। देखिए बाब, बाबर का साथ राणा सांगा ने इसलिए दिया था कि राणा सांगा यह सोचता था कि बाबर भी अन्य लुटेरों की तरह आया है भारत में, तो उस समय हमने बताया कि राणा सांगा ने सोचा था कि बाबर भी अन्य लुटेरों की तरह भारत में आया है और लूटपाट करके चला जाएगा, इसीलिए बाबर, बाबर का साथ राणा सांगा ने दिया था। लेकिन हुआ क्या, जब बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध में जीत हासिल की तो उसके बाद वो वापस गया ही नहीं, उसने यहीं पर रहने का निश्चय किया और यही कारण था बाबर ने बाबर को खा, खानवा का युद्ध करना पड़ा। यही कारण था। अगर बाबर चला जाता तो राणा सांगा युद्ध ना करता, लेकिन अब चूंकि बाबर ने यहाँ रहने का निश्चय कर लिया और यही कारण था इस, इस युद्ध का। फिर 1527 ईस्वी में युद्ध होता है, युद्ध में राणा सांगा की हार होती है। तो चलिए हम लोग इसको पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, जैसे लिखा है वैसे ही सेम।
खानवा का युद्ध का मुख्य कारण बाबर का पानीपत के युद्ध के पश्चात भारत में रहने का निश्चय था। राणा सांगा की खानवा का युद्ध का मुख्य कारण बाबर का पानीपत युद्ध के पश्चात भारत में रहने का निश्चय था। राणा सांगा की धारणा थी कि बाबर भी अन्य आक्रमणकारियों की भांति आक्रमण करके और लूट कर वापस चला जाएगा। संभवतः इसी कारण उसने इब्राहिम लोदी के विरुद्ध बाबर को सहायता देने का वचन दिया था, आश्वासन दिया था। खानवा का युद्ध चित्तौड़ के राजपूत नरेश राणा सांगा राणा सांगा और खानवा का चित्तौड़ का युद्ध, सॉरी, खानवा का युद्ध चित्तौड़ के राजपूत नरेश राणा सांगा और बाबर के मध्य लड़ा गया मार्च पंद्रह ईस्वी में। राणा सांगा और बाबर की सेनाओं के बीच युद्ध आरंभ हुआ। खानवा के युद्ध में भी पानीपत की युद्ध का रणनीति का उपयोग करते हुए बाबर ने राणा सांगा के विरुद्ध एक सफल अभियान किया। अब देखिए यहाँ पर कह रहा है खानवा के युद्ध में भी पानीपत की युद्ध की रणनीति का उपयोग किया बाबर ने। मतलब जो तुलुगमा युद्ध पद्धति थी, उस्मानी विधि थी तोपों को सजाने की, वही सारी विधियाँ, वही सारे प्रयोग यहाँ भी बाबर ने किए और यही कारण था कि बाबर भी सफल हो गया, सॉरी बाबर इस युद्ध में सफल हो गया। बाबर नामा में बाबरनामा में राणा सांगा और बाबर के बीच युद्ध का विस्तार पूर्वक वर्णन किया गया है। खानवा के युद्ध में राणा सांगा की हार हुई, राणा सांगा हार गया। बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा एग्जाम्स में, बाबर ने गाजी की उपाधि किस युद्ध के दौरान धारण की थी? तो आपको वहाँ लगाना है खानवा का युद्ध। साथ ही जिहाद का नारा भी दिया। अपने सैनिकों का मनोबल बढ़ाने के लिए बाबर ने मुसलमानों से वसूल किए जाने वाले तमगा कर अथवा व्यापारिक कर को भी समाप्त कर दिया। तो अब देखिए यहाँ पर कह रहा है कि उसने अपने सैनिकों का मनोबल बढ़ाने के लिए बाबर ने मुसलमानों से वसूल किए जाने वाले तमगा कर समाप्त कर दिया, जिहाद का नारा देना पड़ा उसको। सोचिए, तो अब थोड़ा सा यहाँ समझिए कि आखिर उसने जिहाद का नारा क्यों दिया, मनोबल क्यों बढ़ाया अपने सैनिकों का। दरअसल बात यह है, उस समय राजपूतों में जो राणा सांगा था वो बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली था। पूरी दुनिया में हम कहें कि उसकी चर्चा होती थी, बहुत शक्तिशाली शासक था। तो जब बाबर की सेना को पता चला कि आज उसका युद्ध राणा सांगा से होने वाला है, राणा सांगा की सेना से होगा, तो बाबर की सेना कांप गई, थर्रा उठी और भागने लगी।
तो जब बाबर की सेना भागने लगी तो बाबर तो भागने वाला था नहीं, बाबर तो दृढ़ निश्चय करके आया था। तो उसने सैनिकों का मनोबल बढ़ाने के लिए मुसलमानों से वसूल किए जाने वाले तमगा कर समाप्त कर दिया और जिहाद का नारा था। जिहाद का मतलब ये होता है युद्ध धर्म धर्म युद्ध। जिहाद का मतलब क्या होता है? धर्म युद्ध। अर्थात जितने भी गैर मुस्लिम हैं, मुस्लिम के अलावा जो भी हैं गैर मुस्लिम हैं, उनके विरुद्ध युद्ध छेड़ देना ही जिहाद कहलाता है। जिहाद का सीधा सीधा मतलब क्या है? धर्म युद्ध। तो बाबर ने नारा दिया कि जितने भी गैर मुस्लिम हैं हम उनके साथ युद्ध करेंगे। अपने सैनिकों का मनोबल बढ़ाया और आखिरकार कहा जाता है कि बाबर इस युद्ध में सफल हो जाता है, जीत जाता है। तो ये रहा हमारा खानवा का युद्ध। अब हम दो छोटे छोटे युद्ध और हैं उनको देख लेते हैं, उसके बाद हमारा जो युद्ध है वो समाप्त होगा। तो जो नेक्स्ट युद्ध है वो है चंदेरी का युद्ध। चंदेरी का युद्ध जनवरी 1528 ईस्वी में हुआ। 1528 ईस्वी में, जनवरी 1528 ईस्वी में चंदेरी का युद्ध बाबर और चंदेरी के शासक मेदिनी राय के बीच हुआ। चंदेरी के शासक थे मेदिनी राय, ये भी राजपूत ही था, राजपूत ही था। तो 1528 ईस्वी में चंदेरी का युद्ध, देखिए चंदेरी के का युद्ध जो होगा चंदेरी के शासक मेदिनी राय के और बाबर के बीच होगा। इस युद्ध में मेदिनी राय पराजित हो जाता है, हजारों की संख्या में राजपूतों का कत्ल कर दिया जाता है। यह विजय बाबर के लिए मालवा जीतने हेतु सहायक सिद्ध हुई। तो इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं। इसके बाद एक युद्ध और आता है जिसे हम कहते हैं घाघरा का युद्ध। घाघरा का युद्ध ये भी एग्जाम्स में कई बार पूछा जाता है। तो घाघरा का युद्ध देखिए मई उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ। हमने आपको बताया था पिछले लेक्चर में कि जो इब्राहिम लोदी का भाई था महमूद लोदी, चूँकि बाबर ने 1526 में इब्राहिम लोदी को हरा दिया था तो इससे अफगानों की शक्ति क्षीण हो गई थी लेकिन समाप्त नहीं हुई थी। तो बाबर बाबर ने हरा दिया था लेकिन इब्राहिम लोदी का एक भाई था महमूद लोदी, उसी ने यहाँ पर ये अभियान किया। घाघरा का युद्ध उसी के कारण हुआ, उसी ने किया, हम कह सकते हैं उसी के नेतृत्व में हुआ। तो चलिए पढ़ते हैं। बाबर ने मई पंद्रह ईस्वी में घाघरा के युद्ध में बिहार तथा बंगाल की संयुक्त सेना को पराजित किया। देखिए बंगाल और बिहार की संयुक्त अफगान सेना थी, उसका युद्ध बाबर की सेना से हुआ।
जिसका नेतृत्व महमूद लोदी कर रहा था। यानी कि अफगान सेना का नेतृत्व कौन कर रहा था? बंगाल और बिहार की जो अफगान सेना था उसका नेतृत्व कर रहा था महमूद लोदी, और एक तरफ था बाबर की सेना। तो दोनों में घमासान युद्ध होता है और युद्ध में महमूद लोदी की सेना हार जाती है। इस युद्ध के पश्चात बाबर का भारत पर स्थायी रूप से अधिकार हो गया। अब कोई भी शक्ति बची नहीं थी जिसको बाबर ने हराया ना हो। इस प्रकार बाबर का साम्राज्य बदख्शां से बिहार तक फैल गया, जिसमें काबुल, पंजाब, आधुनिक उत्तर प्रदेश का क्षेत्र भी शामिल था। तो ये था खान सॉरी घाघरा का युद्ध, जो महमूद लोदी की अफगान सेना और बाबर की सेना के बीच हुआ। युद्ध में बाबर जीत जाता है। तो अब हम लोग देखते हैं आगे कुछ बाबर के बारे में और कि आखिर बाबर की मृत्यु कैसे हुई, हम ये सब थोड़ा सा देख लेते हैं। अगर इसी लेक्चर में समाप्त हो जाता है तो ठीक है, हालांकि हम लोग बहुत ज़्यादा जल्दी नहीं करेंगे क्योंकि जल्दी का काम तो जानते हैं किसका होता है। बाबर की मृत्यु, यहाँ से क्वेश्चन इस बार एक क्वेश्चन पूछा गया था, अगर आप कौन बनेगा करोड़पति देखते हैं तो उसमें एक क्वेश्चन पूछा गया था, बारह लाख और शायद पचास हज़ार का सवाल था। अभी मैं बताऊंगा वो क्वेश्चन कहाँ से आया है। तो बाबर की मृत्यु कैसे हुई, देखिए 26 दिसंबर 1530 ईस्वी को बाबर की आगरा में मृत्यु हो गई। तो बाबर की मृत्यु कब हुई थी? 26 दिसंबर 1530, ये डेट याद रखिए, 26 दिसंबर 1530 आगरा में मृत्यु हुई थी। कहाँ? आगरा में। बाबर केवल चार वर्ष भारत पर शासन कर सका। बाबर की मृत्यु के बाद उसके शव को आगरा के आराम बाग में रखा गया। उसके शव को यानी उसकी लाश को कहाँ रखा गया? आगरा के आराम बाग में रखा गया। बाबर की मृत्यु के बाद उसके शव को आगरा के आराम बाग में रखा गया, किंतु बाद में बाबर की अंतिम इच्छा अनुसार उसका शव काबुल ले जाकर दफनाया गया, जहां उसका मकबरा बना हुआ है। यानी बाबर का मकबरा कहाँ बना हुआ है? काबुल। अकबर सॉरी बाबर चाहता था कि उसका अंतिम संस्कार, उसका जो आ, मकबरा है वो काबुल में बने, उसका अंतिम संस्कार काबुल में हो। तो मरा तो आगरा में था, इसलिए तत्काल उसकी लाश को, उसके शव को आगरा के आराम बाग में रखा गया, किंतु बाद में बाबर की अंतिम इच्छा के अनुसार उसका शव कहाँ ले जाएगा? काबुल ले जाएगा और वहाँ दफना दिया गया, जहाँ उसका मकबरा भी बना दिया गया। तो क्वेश्चन कौन बनेगा करोड़पति में आया था कि आगरा के आराम बाग से बाबर के शव को निकलवा कर किस स्थान पर दफनाया गया?
उसका शव कहाँ दफनाया गया? काबुल ले जाकर दफना दिया गया। यही क्वेश्चन पूछा गया था कि आगरा के आराम बाग से बाबर का शव निकलवा कर उसकी अंतिम इच्छा अनुसार कहाँ दफनाया गया? तो काबुल ले जाकर दफना दिया गया। अब हम बाबर का मूल्यांकन देखेंगे। ये लास्ट टॉपिक है बाबर से संबंधित, तो इसको भी पढ़ लेते हैं, उसके बाद समाप्त हो जाएगा। बाबर योग्य शासक, कुशल सेनापति, महत्वाकांक्षी बादशाह था, इसमें कोई शक नहीं। इतने सारे युद्ध जीते तो वो योग्य शासक था, कुशल सेनापति भी था, महत्वाकांक्षी बादशाह था, तभी तो जीते। बाबर कुषाण वंश के बाद ऐसा पहला शासक था, ये याद रखने के लायक है, जिसने काबुल एवं कांधार को अपने पूर्ण नियंत्रण में रखा। यानी कि बाबर कुषाण वंश के बाद ऐसा पहला शासक था, कुषाणों के बाद ऐसा पहला शासक था जिसने काबुल और कांधार को अपने पूर्ण नियंत्रण में रखा। बाबर ने पहली बार युद्ध में तोपखाने का और नई युद्ध पद्धति तुलगमा का प्रयोग किया। बाबर ने सड़कों के माप के लिए गजे बाबरी का शुभारंभ किया। बाबर अपने साथ दो महत्वपूर्ण खेल लाया था, गंजीफा जिसे ताश का खेल कहते हैं, गंजीफा कौन लाया था? बाबर। इश्कबाजी जिसे कबूतरों का खेल कहते हैं, इश्कबाजी उसका प्रिय खेल था। तो बाबर का प्रिय खेल कौन सा था? इश्कबाजी। और इश्कबाजी को क्या कहते हैं? कबूतरों का खेल। बाबर ने एक नए तरह के छंद मुबई यान का सृजन किया। मुबई यान छंद का सृजन किस मुगल शासक ने किया? तो बाबर का नाम आएगा वहां पर। बाबर तुर्की भाषा का विद्वान था। उसने तुर्की में अपनी आत्मकथा बाबरनामा, या जिसे हम तुजुक ए बाबरी कहते हैं, तुजुक ए बाबरी जिसे हम कहते हैं, उसको लिखा है। तो बाबर ने अपनी आत्मकथा किस भाषा में लिखी है? तो तुर्की। कहीं कहीं लिखा होता है चगताई भाषा, तो चगताई भी सही होगा, तुर्की भी सही होगा। और उसके बाबरनामा को एक नाम और देते हैं, तुजुक ए बाबरी, तुजुक ए बाबरी। बाबरनामा को तुजुक ए बाबरी के नाम से भी जानते हैं। बाबर को बागों को लगाने का बड़ा शौक था, यानी बाग बहुत ज़्यादा लगाता था। उसने आगरा में ज्यामिति विधि से एक बाग लगवाया जिसे नूर अफगान कहते हैं। बाबर ने आगरा में एक बाग यानी बगीचा लगवाया था जिसे नूर अफगान कहते हैं, परंतु अब इसे आराम बाग कहा जाता है और यही उसके लाश को दफनाया गया था आराम बाग में। बाबर ने शाहरुख नामक चांदी का सिक्का भी चलाया। तो शाहरुख नामक चांदी का सिक्का किस मुगल शासक ने चलाया था? तो आपको वहां पर बाबर का नाम लिख देना। ओके दोस्तों, तो बाबर से संबंधित हमने सारी चीज़ें जान ली हैं और चार पार्ट में आया बाबर पूरा का पूरा। बाबर से संबंधित जो भी तथ्य थे, जो भी युद्ध वे सारी चीज़ें हमने पढ़ ली। अब अगले पार्ट में या हम कहें अगले वीडियो में हम लोग हुमायूं के बारे में पढ़ेंगे।
बाबर का पुत्र हुमायूं। तो हुमायूं कैसे शासक बनता है, कितने समय तक शासक रहता है, कौन कौन से युद्ध किए, सारी डिटेल्स हुमायूं के बारे में हम पढ़ेंगे नेक्स्ट पार्ट में। ओके दोस्तों, thank you, thank you very much.